मैं कहता हूँ हो सकता है मदनी साहब खुद साजिश में संलिप्त हों, इसलिए कोर्ट को संज्ञान लेते हुए मदनी साहब को भी सज़ा फांसी की सजा चाहिए, क्योंकि छप्पन लोग मर गए, 200 लोग घायल हो गए, इनको उनकी परेशानी महसूस नहीं हुई, इन्होंने उनके विषय में ज़रा भी नहीं सोचा। इनको तत्काल कोर्ट संज्ञान ले, माननीय कोर्ट संज्ञान ले और इनको भी फांसी की सज़ा दे, क्योंकि इनके बेटे बहू बेटी मरते BombBlast में तब कैसा लगता, क्योंकि दूसरे के हिंदू मरे हैं उसमें, इस कारण इनको ये कोर्ट के फैसले को सही नहीं मान रहे और इनको न्यायालय में विश्वास नहीं, इनको संविधान में विश्वास नहीं। उसमें से एक आज मैं पढ़ रहा था, उसमें से एक कोई वो है अपराधी, उसने ये कहा है कि हम तो कुरान को जानते हैं, हम संविधान वगैरह कुछ नहीं जानते। तो ऐसे लोगों को, मौलाना मदनी को भी अविलंब फांसी की सज़ा होनी चाहिए। ऐसे व्यक्तियों को हिंदुस्तान में रहने का कोई अधिकार नहीं है जो हिंदुओं को BombBlast मार दे और वो मुसलमानों की बचत में खुल्लम खुल्ला अपना बयान दे। तो ये आपराधिक इतिहास बढ़ाना चाहते हैं, अपराधियों को शरण देना चाहते हैं, आपराधिक छवि वाले लोग हैं। इन लोगों को तत्काल रूप से मैं माननीय न्यायालय से आग्रह करूंगा, स्वयं में संज्ञान लेते हुए इनको भी फांसी की सज़ा देनी चाहिए। ऐसे दोषी लोगों को जो भी बचाता है वह फांसी का हकदार है। मैं संविधान के तहत वह भी फांसी का हकदार है, इसलिए उनको भी फांसी ही होनी चाहिए।